49, 48, कलम बिला है e की पावर 3x into cos, रेकित में है 4x प्रस 3 का x के सापिक समा कलम कीजिए. समा कलम को हम i के बराबर मान लेते हैं, माना i बराबर है integral e की पावर 3x into cos 4x प्रस 3 dx. अब यहां इसपस्ट है कि यह e की पावर a x into cos b x इस रूप में दिया गया प्थलन है. हमारा सूत्र क्या है, सूत्र यहां लिख लें, integral e की पावर a x cos b x dx होता है, e की पावर a x upon a square plus b square, bracket में है, a cos b x plus b sin b x plus c. यह हमारा a की पावर a x into cos b x इसके समा कलंग का सूत्र है. यहां b x जो है, तो b तो हमारा 4 है, b x के इस्थान पर 4 x plus 3 लिखा हुआ है. a हमारा 3 है, तो a तो हमारा हो गया 3, b हमारा यहां हो गया 4, x का गुणा जो की 4 है. तो समा कलंग कितना हो जाएगा? i बरावर हो जाएगा e की पावर a x अर्था 3 x बटा 3 square plus 4 square. रैकेट में a cos b x है, तो 3 cos b x अर्था, मुझे क्या लिखना है? 4 x plus 3, पुरा का पुरा लिख देना है, plus b sin b x है, b हमारा है 4, sin b x की इस्थान पर मुझे पुरा लिख देना है 4 x plus 3, plus c, यह हमारा i का मान हुगा. सर्वल कर लें इसको, तो 3 का square हो गया 9, 4 का square हो गया 16, 9 और 16 हो गया 25. मान हो गया, e की पावर 3 x बटा 25, 3 cos 4 x plus 5, plus 4 sin 4 x plus 5, plus 3, यहां 3 है, plus c. यह हमारा i का अभिष्ट मान होगा. उधारण 49, निम लिकित फलनों का x के सापक समकलन कीजिए. तीन प्रिशन यहां हमें मिले हैं, पहले प्रिशन में हमें फलन मिला है, अंडर रूट x square plus 2x plus 5, समकलन को i के बराबर मान लें. माना i बराबर है, अंडर रूट x square plus 2x plus 5, इंटीग्रल dx, यह हमारा i है. अब हमें जो अंडर रूट के नीचे लिखा है, इसे मानक सूत्र में ले जाने के लिए, पून वर्क का रूप देना है. तो पून वर्क का रूप देते हैं, यह हो गया, इंटीग्रल अंडर रूट x का वोली square plus 2 into x into 1 करना पड़ेगा, तो 1 का square हमने इसमें जोड़ दिया. प्लस 5 यहाँ as it is ले लिए, एक का square हमने घटा दिया. कितना dx? यह हमारा i का मान होगा. यहाँ से यहाँ तक हमें अब एक पून वर्क मिल रहा है. यह हो गया, इंटीग्रल अंडर रूट x प्लस 1 का वोली square, 5 माइनस 1 हो गया, 4 अर्थात 2 का square, dx. यह हमें मिल गया. अब हम अपने मानक सूत्र को देखते हैं. हमारा सूत्र है, इंटीग्रल अंडर रूट x square प्लस a square, dx. यह होता है, x अपॉन टू, अंडर रूट x square प्लस a square, प्लस a square अपॉन टू, log, modulus x प्लस अंडर रूट, x square प्लस a square, प्लस c. यह हमारा मानक सूत्र है, इस मानक सूत्र में इसको रख दे, मान कितना हो जाएगा, मान हो जाएगा, x प्लस 1 अपॉन टू, वहाँ x अपॉन टू है, यहाँ x प्लस 1 है, तो x प्लस 1 अपॉन टू, अंडर रूट, x square प्लस a square, यह मान हमने यही से प्राप्त किया, तो इसको डिरेक्ली लिख सकते हैं, यह मैंने डिरेक्ली लिख दिया, x square प्लस 2x प्लस 5, प्लस a square अपॉन टू, A square हमारा कितना है? 4 4 upon 2 तो मान कितना हो जाएगा? 2 log modulus अब यहाँ पर है X plus X की स्थान पर मुझे X plus 1 लिखना है X plus 1 plus under root यहाँ है X square plus A square यह मान है X square plus A square जो यहाँ से आया है तो मैं directly यही मान लिख दू X square plus 2 X plus 5 plus C यह हमारा I का अभिष्ट मान होगा यह हमारा अभिष्ट समा कलब होगा अब हम दूसरे प्रशन को देखते हैं दूसरे प्रशन में हम क्या पाते हैं? उन्हें इसे पूर्ण वर्क का रूप बनाना है तो मैं इसको तो मिटा देता हूँ और इसको पूर्ण वर्क का रूप बनाता है समा कलब को I के बड़ाबर मालने माना I बड़ाबर है इंटीग्रल अंडर रूट 3 माइनस 2 X माइनस X स्क्वायर D X पूर्ण वर्क का रूप बनाना है ताकि हम मानक सूतर का प्रियोग कर सकें तो 3 3 माइनस 2 X माइनस X स्क्वायर यह हमें यहाँ फ्लन मिला है जो कि अंडर रूट के नीचे है माइनस कॉमर ले लिया अंदर क्या बज़ेगा X स्क्वायर प्लस 2 X माइनस 3 माइनस बहार है X का वोल स्क्वायर प्लस 2 इंटू 1 2 इंटू X इंटू 1 एक का स्क्वायर हमने जोडधिया. माइनस 3 लिखा, एक का स्क्वायर हमने घटा दिया. इस प्रकार से हमें प्राफ्थ हुआ. अब देखो, यहाँ, यहाँ से, और यहाँ तक तो एक पोर्य वर्क बन रहा है. यह तो हो गया, माइनस, x plus 1 का holy square minus 3 minus 1 तो minus 4 और ठाथ minus 2 का square यह क्या प्राप्त हुआ जब minus 6 से multiply हुआ 2 का square minus x plus 1 का square यह हमें प्राप्त हुआ इस मान को यहां लिखते हैं i पराप्त हुआ हो गया integral under root 2 square minus x plus 1 का square dx यह हमारा अब मानक सूत्र के रूप में मानक सूत्र का अब हम यहां पे प्रेयोग कर सकते हैं प्रशन को हमने इस रूप में प्राप्त कर लिए है मानक सूत्र लिखते हैं integral under root a square minus x square dx यह इस रूप में a कहिस्तान पर क्या है 2 है मान क्या होता है x upon 2 under root a square minus x square plus a square upon 2 sin inverse x upon a प्लस यह हमारा मानक सूत्र है मान रख दिया x upon 2 तो यहां क्या लिखना पड़ेगा मुझे x plus 1 x plus 1 upon 2 यहां से इसको मिटा सकते हैं x plus 1 upon 2 into under root a square minus x square जो क्या हमारा यह है यह हमने इसी से प्राप्त किया है तो directly मैं यह लिख दू 3 minus 2x minus x square plus a square upon 2 a square हमारा है 4 4 बटे 2 होगे है 2 sin inverse x upon a अर्ठाथ x plus 1 upon 2 plus 1 यह हमारा अभिष्ट i का मान होगा i बराबर हो गया x plus 1 upon 2 into under root 3 minus 2x minus x square plus 2 into sin inverse x plus 1 upon 2 plus c अगला प्रशन लेते हैं और यहां से इसको मिटाते हैं उन्हें हम यहां समा कलन को i के बराबर माल लेते हैं माना i बराबर है integral under root x square plus 8x minus 6 dx under root के जो नीचे लिखा है उससे हम फूल बर्ट के रूप में ले जाएं तो हमें फ्लन क्या मिला है यहां लिख ले पे x square plus 8x minus 6 यह हो गया x का square plus 2 into x into 4 4 का square इसमें जोड़ दिया minus 6 as it is ले दिया 4 का square घटा दिया मान कितना हो गया पूल बर्ट बन गया है यहां से यह हो गया x plus 4 का पूल स्क्वाइर minus 6 minus 16 minus का 6 और 16 22 अर्थात हम i को किस प्रकार से लिख सकते हैं i का मान हो गया integral under root x plus 4 का पूल स्क्वाइर minus under root 22 का पूल स्क्वाइर dx कैसा लिख सकते हैं अब यह हो गया under root x square minus a square इस रूप में आ गया हमारा सूत्र क्या है मानक सूत्र है integral under root x square minus a square dx यह होता है x upon 2 under root x square minus a square minus a square upon 2 log modulus x plus under root x square minus a square plus c यह हमारा मानक सूत्र है यहां देखो x के स्थान पर लिखा है x plus 4 यह हो गया x plus 4 upon 2 under root under root under root x square minus a square यह है जो हमने इस से ही प्राप्त किया है तो directly यह लिख दू into under root x square plus 8x minus 6 minus a square upon 2 a square हमारा कितना है 22 है 22 upon 2 यहां से इसको मिटा दे 22 upon 2 log modulus x अर्थाद x plus 4 plus under root x square minus a square यह है जिसको मैं directly यह लिख सकता हूँ x square plus 8x minus 6 plus यह हमारा माना है cancel कर दिया है यह 11 बारा है यह मान x plus 4 बटे 2 into under root x square plus 8x minus 6 minus 11 log modulus x plus 4 plus under root x square plus 8x minus 6 plus c यह हमारा i का अभिष्ट समा कलन का मान होगा तो इन तीन प्रशनों में हमने इन सूत्रों का प्रियोग किया है under root under root x square plus a square dx x upon 2 into under root x square plus a square plus a square upon 2 into log modulus x plus under root x square plus a square plus c होता है इन प्रियोग इन तीनों सूत्रों को भी हमें मानक सूत्रों के रूप में कंठस्त करना चाहिए ताकि हम प्रशनों को कर सकें कि अज भी आर ध मानक के प्रुः के लिए कि अजर के खिल